जैमातादी कचनार का व्रिक्ष दक्षिन पूर्व एशिया का मूल निवासी है और हिमाले की निचली सताओं में भी पाया जाता है इसकी उचाई 40 फीट तक होती है और इसके सुन्दर रंग होते हैं फूलों के गुलाबी बैंगनी और सफेद जिनमें हलकी सी खुश्पू होती है और प कचनार के पौधे को बीजों से, कटिंग से और ग्राफ्टिंग से बढ़ाया जा सकता है कचनार के व्रिक्ष को पूरी धूप चाहिए और पोरस मिट्टी चाहिए होती है इस पौधे के सभी अंग खाने योग्य होते हैं इसके फूल, पतियां, इसकी मुलायम शाखाएं, जड़ें, सभी दवाएं बनाने के काम आती हैं, सबजी भी बनाई जाती है, और अचार भी बनाया जाता है, इसके फूलों का, कलियों का, चिनार की लकडी, इमारते बनाने के काम आती है, और इस व्रिक्ष की चाल, रंग बनाने के काम आती है, इस पौधे के असंखे औश इसमें विटामिन सी भरपूर होता है, खनिज और इम्मिनिटी बढ़ाने वाले तत्व होते हैं, एंटि आक्सिडेंट्स होते हैं, यह व्रिक्ष और शदिये गुनों से भरपूर है. साथियों ऐसे दिव्य, पौधों की जानकारी और उनके दर्शन करने के लिए, उनकी पहचान करने के लिए, प्लीज लाइक, शेर और सबस्क्राइब इस चैनल, जै माता दी. झाल, जै माता दिव्य, जै माता दिव्य, उनकी जानके के लिए, झाल, जै माता है.